आप अप अप आप अप अ असलाम वालेकुम स्टूडेंट्स आप यह आपके पास 9th Computer Studies का Target Paper है वो तमाम बच्चे जो इस साल 9th के examination में इन तमाम बच्चों के लिए Computer Studies का Target Paper है तो कुशिश कीजिए कि इस Paper को Complete कीजिए ताकि आपके अच्छे माखस आ सके अब देखें हम इसमें discuss करेंगे कि आपके पास जो है वो क्या के चीज़ इंपॉर्टन है क्या के चीज़ नहीं है इंपॉर्टन सेक्शन C तक देखें क्या चीज़ समझ आ रही क्या तीज़ नहीं आ रही तो डेफिरिजली उसके बाद आपक कमेंट कर सकते हैं, मुझे पता देती है ama कमेंट कर दें कि अए पहर मुझे यह चीज़ समझ नहीं आ ली मतब यह वो पेपर बढ़ा है मुझे इसमें याद करने पुट परिशानी कुगी या समझने में परशानी होगी तो definitely मैं आपको guide कर सकता हूँ मैं आपको comment देखूँँगा आपका comment का reply करूँगा इंशालला we will contact on whatsapp तो आपको स्टार्ट करते हैं हमारे पास जो computer का paper होता है 9 का 75 marks का होता है जिसमें आपको 15 marks के MCQs है और 60 marks का आपका subjective paper है जिसमें section B और C included है तो आपको section B है section A है उसमें MCQs है 15 MCQs है जिसके लिए आपको 30 minutes दे जाते हैं अब जो MCQs के solutions हैं इंशालला आपको आपको हमारी website में मिल लाएंगे MCQs के solutions के लिए you can visit our website और इसके अलावा और कोई subjective paper में आपको परिशानी हो section C ठीक है section B section B जो हमारा होता है section B is of 60 marks section B में 9 Qs एटेम करने पड़ते है section B में 9 Qs एटेम करने पड़ते है each Qs कैरी 4 marks हर Qs 4 mark कैरी करता है तो हम पर्ढ़ते हैं section B में आपको क्या क्या है important Qs है और important questions को लाजमी कीजिएगा ठीक है तो you have to attend 9 questions from section B Each questions carry 4 marks अब देखें इस साल के लिए जो ज़्यादा important है section B में वापके बास है functions of control panel plus the functions of CPU and the functions of primary memory याद रखेगा इस साल के लिए CPU, control panel और primary memory तीनों के functions ज़्यादा important है तो आप control panel और CPU में लिखा नहीं है तो CPU के functions भी याद कर लिए ज़िए important question इस साल के लिए जो differences important है उन differences में है आपके पास SIM and DIM, DOES and Windows and SRAM and DRAM ठीक है ये 3 differences ज्यादा important है most important SIM, DIM, DOES, Windows and SRAM and DRAM इसके लावा chapter 1 से इस साल के लिए जो चीज इंपर्टेंट है वो है abacus abacus क्या होता और abacus को हम किस तरीके से nowadays इस्तमाल करते है अगर safe side के लिए आपको time मिलता है तो we can go for wild card characters wild card characters क्या होते है उनका use क्या होते है otherwise इस साल के लिए abacus ज्यादा important है chapter 1 से और देखाऊगा आपने के इसके इलावा chapter 1 से जो सवाला आतने है internet के advantages क्या है computer का impact क्या होता हमारे daily life में internet का impact क्या है internet के applications क्या है तो वो ज्यादा important नहीं है for 2020 annual examination सबड़ी के लिए अलग होता है annual examination की बात कर रहा हूँ for 2020 annual के लिए आपके पस abacus important है ठीक है इसके इलावा दो चीजे और है जो ज्यादा आपको याद करनी पड़ेगी इस साल के लिए वो है ports और उसकी types plotter और इसकी type तो ports and plotters दोनों याद कर लिजेगा plotter उसकी types और ports और उसकी types ठीक है print a file abc.text to a printer आपको क्या करना है abc.text एक file है उसको printer पर प्रिंट करवाना है तो इसके लिए आप क्या dose की command समाद करेंगे तो आपको मुक्तलिफ dose की commands याद करनी पड़ेगी for different functions so it is important plus इस सार के लिए जो चीज एक और important है जो आपको पता है वो यह है conversion of number system आपको decimal to hexadecimal और binary to decimal binary to hexadecimal two's compliment निकालना आना चाहिए once compliment निकालना आना चाहिए तो आपको convergence आनी चाहिए जो के हमारे यहाँ पर question number eight में है इसके लावा question number nine में यहाँ पर है binary addition, binary subtraction, binary multiplication and binary division तो यह आपको binary numbers की addition, subtraction, multiplication, division भी आनी चाहिए इसके लावा एक और जो चीज इंपोर्टेंट है वह कार्णक map भी skip नहीं कर सकते for 2020 2020 के लिए आप कार्णक map को skip नहीं कर सकते it is very important for 2020 examination इसके लावा आपके पास 2020 में जो एक और चीज इंपोर्टेंट है वह है dwell purpose devices कि dwell purpose devices क्या होती है उन्हें example के सदब discuss करें तो यह आपको discuss करना है कि dwell purpose devices क्या होती है उसकी examples पता है तो मैंने आपको बता दिया कि आपको binary addition होनी चाहिए binary subtraction का पता होना चाहिए multiplication division plus convergence पता होना चाहिए decimal number system में इसके लावा एक और चीज में आपको पहले से बता चुका हो कि plotters आपको याद करना है इसके अलावा short में एक और चीज़ चैप्टर वन से आपसे पूछी जा सकती है super computer and mainframe computer super computer and mainframe computer पर आपको short node लिखना है ठीक है यह लाजबी सवाल आ सकता है आपके पास ठीक है important है chapter 1 से इसके अलावा आपके पास chapter 1 से एक और चीज़ important है generations जो आपके पास है second and fourth generation तो आपको second and fourth generation के advantages याद करने है इस साल के लिए आ सकते हैं short में ठीक है तो आपको second and fourth generation के advantages आज़ करने है प्लस आपको mouse पे short note लिखना आना चाहिए यह mouse एक input device है और इसको describe कैसी करेंगे उसको आपको मुक्तलिफ points में या एक paragraph लिखके describe करना है प्लस आपके पास screen saver set करने के लिए क्या procedure होता है what is the procedure of setting a screen saver screen saver set करने के लिए क्या procedure होता है आपको बताना है ठीक है तो यह आपकी बस चीज़ है इसके इलावा keyboard क्या होता है तो उसके keys की distribution भी याद कर लिएगा ताकि आप short में आगया तो आप उसके कर सके ठीक है और बाकी में advantages का वह बता दिया second and fourth generation के advantages पूछे जाएंगे plus registers क्या होते हैं कितने तरह के registers CPU में मौजूद होते हैं it is also very important question convergence बता दिया मैंने binary numbers की addition suppression बता दिया इस साल के लिए जो मैंने आपर लिखा है prove the following equation and draw the truth truthable ठीक है तो इस साल के लिए truthable important नहीं है लेकिन आप full form ज़रूर याद कर लेजेगा if you have a time अब आपको यह बहुत सवाल लगते हैं definitely you can contact me I will tell you some selective question only for those students जिन्होंने पूरा साल question नहीं पढ़ा और जो नहीं पढ़ पाए ठीक है इसके इलावा हमारा section C है section C में क्या क्या important है पहले से मैं आपको बता दूँ जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि जो CPU का question है वो हर साल section C में आता है लाजमी बिल्कुल आता है इसको निगलेक्टनी कर सकते या तो किसी और तरीके से पुछा जाएगा यहां पर जिस तरीके से पुछा गिया है ऐसे पुछा जाएगा लेकिन आता जरूर है CPU का सवाल तो पेच्टल साल CPU के functions पूछे थे इस साल सिफ CPU के functions का question short में आ सकता है अब आपर लॉंग में आपसे पूछा गिया है कि CPU के block diagram बना है और CPU के parts होते है इसको explain करें तो यह important question है इस साल के लिए CPU important है दूसरा monitor important है थर्ड आपके पास जो टीज important है वह आपके पास है keyboard keyboard, monitor and block diagram of CPU along with its units along with its parts that is ALU and CU यह दोनों discuss करने हुगे इसके इलावा जो चीज important printer क्या होते है short note इस साल के लिए दोबारा आ सकता है पिछले साल आ चुका है मुतलिफ चीज़ों पर short note पूछा जा सकता है तो यह आपके पास short note बाके ज्यादा important है recycle bin, magnetic tape floppy disk and hard disk और एक और चीज लाजमी यहां मैंने इसको रैड नहीं किया है Windows Explorer पे भी शॉटनोट पुछा जा सकता है और यह लाजमी इंपॉर्टेंट है Windows Explorer इसके लावर मैंने बता है आपको Keyboards और उसके Parts Keyboards और उसकी Division यह Long के लिए Important Keyboard का Question मैंने Short में भी लिखा है लेकिन Keyboard का Question Long के लिए ज्यादा Important है As Compared to Short Short में आपको कितना Content लिखना है Long में आपको कितना लिखना है आपको यह पता होना चाहिए देखें सबसे Important चीज है Paper Presentation और Paper Presentation के बाद जो सबसे Important चीज है आपको यह पता होना चाहिए कि आप जब Paper Present कर रहें तो उसमें आपको कितना Content लिखना है क्योंकि आप अगर ज्यादा Content लिखना है तो चेकर उस चीज को चेक नहीं करेगा उसके लिए बेकार चीज है और दूसरी चीज अगर आप ज्यादा Content लिख दोगे तो आप लिए का Time जाया होगा तो आपको Time को मैनेज करना है और चेकर की आसानी के लिए देखो आप चेकर के लिए जितनी आसानिया क्रेट करोगे उतने आपके नमबर अच्छा हैंगे आप इस पर Blame ना दालो कि कराची बोड में नमबर नहीं आते आप चेकर के लिए आसानिया पैदा करो आपके पस Language Translator भी important है प्लस नमबर सिस्टम भी important है इस साल के लिए और आप सी पूछा सकता है कि generation table क्या होता है आपको computer की मुक्तलिफ generations को discuss करना है प्लस आपके पास एक और में सवाल बोलना हो जो आपको लास्मी करना होगा वो यह convert the following expression into SOP form इस expression को आपको sum of product form में तबदिल करना है यह सवाल भी लास्मी है इस साल के लिए मैंने इसको red mark नहीं किया वा लेकिन आप कर लिजएगा safe side के लिए क्योंकि important question है आपको 2 expressions given है इन दोने expressions को आपको sum of product form में तबदिल करना है तो यह आपके बस target paper है अगर आपको target कोई परेशानी हो कोई चीज समझ ना आ रही है तो definitely आपको उससे पूछ सकते है और अगर आपको और selective questions चाहिए आपने कुछ तयारी नहीं किये पूरे साल से So I will tell you some selective questions जिससे आपके कुछ एक अच्छे number आ जाएंगे लेकिन अगर आप paper पूरा अच्छा करते हैं इस paper की पूरी तयारी करते है तो फिर आपके बहुत यचे number आएंगे So stay happy, stay blessed चैनल को subscribe कीजिए और उस चैनल को अपने friends and family तक share कीजिए कोशिश कीजिए यानि आपके friends तक share कीजिए ताकि आपके जो friends हैं उनको अगर कोई important questions चाहिए हो या जिनको कोई समझने में कोई चीज़ परेशानी हो कोई topic समझ ना आ रहा हो किसी भी चीज़ में परेशानी हो तो definitely वो इस चैनल को subscribe कीजिए और आपके पास इससे मतलिक आपको तमाम चीज़े मिलती रहेंगे या फिर कोशिश करूंगा कि मैं आपको कमेंड में reply दे दूँ या WhatsApp में आपसे content आप आप आप